इस अप्र में आप आख़े के पाद आप एक प्रेक पाद आप भी खिर दन दुबारा हासर है और आपके लिए फॉनलाइन स्कुलिवी आप हमारसा शामिल हो सकते हैं जो लिवाई हम उसी बात पर दोबारा उलूल अमर वाली बात को दोबारा लेकर आगे बढ़ेंगे अखिए कॉल ले अपने अपने बात शादे तीन मेंस के पर खत्म कर लोगा इंशालला कुछ ऐसे नामने आद मसल्मान हैं जो मसल्मानों के गरों पैदा होते हैं कलमा भी करते हैं इसके पाफ़ जो अब्दि लाइब अभी की तरह मनाफ़क हैं और आज तकोने इतना ही लिवने के करवला का एक छोटा का वाक्या बताने तक लोग नहीं जानते हैं बार बार ना जान दोच हैं अर्के जेस्फट ऑजाते हैं यह अदकि मरगी या मनशाह है अपने मखलूग में जिसको चाहे जैसा कर दे और एक वो हिंदू है जिसका नाब प्रफेसर जगनमाच वाज़ाद है जो किसमेज यूहरस्टी में प्रफेसर है इस आजल में पैदा हुए और उन 24 जुनाई दो जार चार को वफात पागे वो कितना पहले करवला को इतने करीम से देख रहे थे एक वो बदकिस्मत मुसल्मान जिनकी शक्रफेसर भी मुसल्मान जाज़ी लग दिया है करवाते जो मुसल्मान हैं उन्हें जरह पर इजम नहीं और एक वो हिंदू के यूं फरमाते हैं उन्हें करवला को जाके वहां बैट करवला को मासूँ किया जो जो पर देख में जो जग में शामल है ये उनके अलफाज है मैं तेन बंदन के पढ़ना चाओंगा बिसमिल्मान है तर तर कांटों में जैसे फूल है यूं है वो नामदार आजाद नो के खार की जद है फूल जद पर है फूल देख हां देख इनकलाब जहां के असूल देख उपर तले तपे हुए जर्रों का इंतिशार अठ्वार जिस कदर हैं बदन पर हैं शौल अजार और इसके साथ साथ हैं चारों तरफ से वार सर तेख से शकस्ता जिगर दिल तीर से फगार दो दिन हुए हैं पीने को पानी मिला नहीं लेकर नमाज जहर यहां भी कदा नहीं अब हैं नमाज-एसर के साथ भी करीब हैं कोई दम ने शाम के लमहात भी करीब एदो पहर की दूप है अब रात भी करीब जिस बात का है जिक्र वह बात भी करीब शाथत्य हुसेन की गोड़े से गिर चुके हैं शहे मशरकें अब सजदे में सर जुकाए हुए हैं हुसेन अब आखरी बंद देख है नगा देखिये मंजर जिगर खराश ताबे नजर कहां के कलेजा है पाश पाश फरियाद से फजाओं में पैदा है इरताश क्या ऐ फलक तुझे इसी वक्त की थी तलाश बस देख दा को सबर जरा भी नहो सके और असर का फरिजा अदा भी नहो सके वो हाथ उठा लाइन का शम्शीर तोल कर बरपूर वार जिसम इदर और सर उडर एकम नगार आहे हाकिकर से बेखबर सजदा यही है सजदा जो बातन पे हो नजर रूह यात रूह शहादत यही तो है कहते हैं जिसको असले अबादत यही तो है अल्ला उन्हें गरी के रहमन करें मरूम को जगनात हजाद को जो हजारों मुस्लमानों के नामनियात मुस्लमानों शक्लशबात वाले मुस्लमानों ज्यादा करवरा से मतासर है प्लाग है कहां इतना पता नहीं कि जांग किसके साथ ही आल्लादाला हम मौमनीन को हुसेड के उस एसरान को याद रखने की याद रखे हमेशा याद रखने की तवफित ये रखे जिसकी वज़ा से आज हम عقل کر مسلمان بھی ہیں دیندار بھی ہیں محمد رسول اللہ کو ماننے والے ورکر مقاب بھی ہیں अगर जे शक्रेम बहुत मेरवानी जजा कर लाए जजा कर लाए जी कॉर कॉलर हमारे साथ असलाम आलेकों रह्मत लाए वालेकुम असलाम मुसी भाई बेन आपको भी असलाम हो पुर्सा हो मेरे अमाम का पुर्सा पेश करतें तक भी साथ आपको मुसी भाई आए साथ मुर्म है मुला अबास की दो रुबाई है पेश करूंगा और एक चोटा साथ मुला अबास की वफा का बाकिया पेश करूंगा अबास के अलम को निशाने वफा कहो अबास के अलम को निशाने वफा कहो और कर्बला की खाको खाके शफा कहो आती है आज भी सदाएं फराद से अबास के वफा को वफा का किर्ददार कहो अलम जिसकी वफा का आज भी अकास बनता है वो जिसका नामी टूटो हुए दिलों की आथ पनता है यकीना चारदा है महसूमीन का नूर यकजा हो तो पिर कमरे बनी हाशम सफी अबास पनता है यू हाथ बलादा है हैदर के लाल के रखा हो जैसे हर्शे बरी को संभाल के है कोई दुनिया में वफा की कोई मसाल प्यासा खड़ा है मश्क को पाने है दर्याव में डाल के वफा की इंतहा ये है कि एक दिन इमामुसान अलाहिए सलम बैठे हुए थे तो अज़रत अबास को लोने आवाज दी तो अज़रत अबास फौरी तोर पे सामने आ गए इमाम ने मुस्करा के कहा अबास मैंने आवाज दी तुम फौरन सामने आ गए तो अबास ने कहा मौला आपने जब पकारा तो मैं आज़र हो गया तो अबास एक वो वक्त आएगा कि मैं आवाजे देता रहुगा लेकिन तुम नहीं आओगे तो अबास ने सोचा ये कैसे हो सकता है उसके बास ये हुआ कि अबास के जिन में ये ख्याल आ गया कि मौला कभी बुला ले तो मैं ना जा सकूँ अबास सोए नहीं उनके आँके सुरुख हो गई इमाम के पास से गुजरे तो माम ने देखा था माम ने आवाद मारी अबास इतरा आगा दरा तो पूछा अबास मारी आखे सुरुख क्यों है तो मौला अबास ने का बाई आपने कहा था कि मैं जहें एक वकत ऐसा आएगा कि मैं आवाद दूँगा तो तुम आओगे नहीं मैं उस वकत से सोया नहीं हू कि अगर अबास को गले लगा गए वादा चूप के गा अबास ये वो देनी है ये वो वकत होगा कि मैं बेगे ना बैटा कर बलागे मदार में अल्मिन्ना तो ये अन्सुना की आवाद बलाद करूगा मेरी कोई सुनने वाला नहीं होगा तुम भी देखराद के करारे सो जाओगे अक्बर भी सो जाओगा कास्ब भी सो जाओगा कोई भी नहीं होगा और वो वकता भी नहीं है अबास तुम अभी क्यों इतनी जाना अपने आपने आपको इसनी तक्रीव में डाने हो लेकिन वो अबास ते जो वफा की इंतहा कर गए और वफा का एक कैसा प्रगाम देगा दुनिया वालों को के देखो तागत भी उनके हाथ में थी इल्म भी उनके हाथ में था मदीने से तो अबास के सहारे से चली थी अबास जब बीबी सुहार होती थी तो अबास के आतों पे बगड़े बैट के सुहार होती थी और वो अबास जब कर्बला के मदान में पहुँचे तो बीबी ने समाम अउर्तों को यह कहा कि अबास फिकर ना करें आपके पर्दों की जामन वाय वाँ वाँ अबास मेरे साथ है लेकि अज महरम को बीपी ने जब कर लिखा कि अबास पींडी टीरे तो कहा बीपी मैं वादा किया था लेकि मैं बादा नच्टकिए हो उबास मेरे पास नहीं है आपके फॉर्दों की जामन नहीं हो सकती वह अब बात है जिसकी कुरवाली ने दुनिया को बतर लिया अगर इसलाम में आना चाहते हो तो इस वफा के जजबों को ले के आ हो अगर वफा होगी तो इसलाम आपके गार पे आपका ग़ल कम करेगा अगर इस अबाद नहीं अबाद की वफा दिल में नहीं रखते तो फिर आपके पाद कुछ भी नहीं होगा तैंक यूजी मेरवादी शुक्रिया बहुत शुक्रिया जजाकर लगा जजाकर लगा अब को दख्भी साब ने दोस्त फरमाया मौला ने जबले शायत फरमाया तैंक या फुरसाद अलहाईजा अपने शेह सवारों को अपने शेयरों को याद किया था बिल्कुल कॉल और कुछ आमिल करें कि अस्सलाम अलेकुम रहमद ल्लाह है आजबी दिनों पे हकोमत हुसान की और हश्र तक रहेगी मुहाबत हुसान की ने पिसर हुसेन का तन था लहु में दर देखी थी यूँ फलक ने अबादत हुसेन की फूटी मदाम दिल में सदाकत की कौपलें जब जब भी याद आए शजात हुसेन की चश्म फलक भी देखकर हैरान रहे गई मेदान कर बला में इमामत हुसेन की किसमत पे उनकी नाज है एहल शूर को जिन जिन को भी नसीब थी कुर्बत हुसेन की दामा अपने सबर छोड़ाना कर बो बला में भी लाजम है मूमनों पे अतास हुसेन की मैदान में डट रहे मिसले चतान वो क्या हुसला बहादरी हमत हुसेन की अफसोस फिर का बाजियों में बटके रहे गए रखी ना याद हमने नसीहत हुसेन की बातल ने सर उठाया है मसुद आज पे महसुस हो रही है जरूरत हुसेन की अली भाई आज जो इस रहम पर जो दौर आया हुआ है ये देखें के कुर्बानी जो दी अगर आज मुसल्मान उस तरफ देखें वो अमल शुरू करें और खुदात अला फिर बरकते नाजल करेगा और ये कभी नहीं हो सकता कि खुदा और एल बैत के मानने वालों को अल्ला कभी भी अपनी अफ्यादत में रखेगा हमें शाहत तरकी देगा ख़दा आज जजा का लाएमन भाई बहुत शक्र गुजार हैं मश्कूर हैं ममनून हैं अपने तमाम सबी कॉलर्स ने जो है वाच बढ़ चल गह सालिया पुरसा पेश किया सेदों शहदा की बारगाह में और खुसें हुज़त अलिस्सलाम मिर्जा जहीन नच्वी साब ने पहले बैत अलिस्सलाम के बच्चों की प्यास को ताजा किया उनकी याद को ताजा किया एक और कॉलर को लेंगे असलाम आलेकूम रहमत ललाह वालेकूम रहमत लाहित बरकाद। हमारी यह होती है कि हम कर्बला के वाक्या को बियान कर सकें और लोगों के दिलों में इसकी असल हकीकत उसकी रूज़ उसके दिलों में उता सकें अपनों में और जहर मुस्लिमों में लेकिन अनफॉर्चनली मुझे बहुत अफसोस है कि मैं पिछले महरम भी देखे इस महरम को तो मैं बहुत ही monitor किया लेकिन फिर भी कमी बेशी आ लेकिन आज के दिन ही महरमों के बार इसके उतर बात करेंगे तीन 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 श्क्सियात हैं जिनको जिनको हमने अग्लोर किया जिनको हम Cities नीफ करते ना अपने प्लेट फारम पर किसी माहरे नफसियात को बलाते हैं ना किसी अकेलोजिस को बलाते हैं ना किसी साइंटर्स को बलाते हैं यानि कि इन तीनों शक्सियात का महारम से लिंक ही नहीं है ये हमें बहुत अक्सपेन का सकते हैं लेकिन एनिवे मसला ये है कि अली बाई मैंने देखा कि महरुमों में फैमिली टूट ली है मेरा एक दोस है पाकिसान में वो एले तशी है लेकिन आदी उसकी फैमिली एले तशी है लेकिन वही उसकी फैमिली एले तशी है बाकिसान अच्छी बात नहीं इस पर इंशालला बाद में बात करेंगे अबी हमारा वक्त जो है वो बिलकुल खत्म हो गया अब रहे था लेकिन लाग बात करके खत्म करता हूं कि आज मैं टीवी पे देख रहा था सुन रहा था कि वो कह रहे थे कि बच्चों को तर्बीय दे रहे थे कि अगर टैरूरिस टैक हो जाए तो तुमने क्या करना है उन्ह ना बीबी सी बाले तो इसका मैंने चलो आज का टाइम बिल्कुल खत्म हो गया इसी को मैंने बच्चों का सब्जेक्ट यह ना कल मैं आप से डिसकूर्स करना है आपके बस टाइम हुआ तो बहुत शुक्रिया मजईद गाल हम नहीं ले पाएंगे और एक जोड़ी सी एक ब बात करना बहुत ज़रूरी है मिसिंग पेपल का मामला परसेंज का मामला पाकिसान में बहुत ज़्यादा प्राब्लम होई भी है बहुत सारी फैमलीज मौमनीन की इससे मतासिर है हमारी आवास जहां तक जा रही है महा तक जो है वो जो जो भी हमें सुन रहा है उन तक या हमारी बात पहुचाई जाए जिस तरह से भी हम अपील करेंगे और उसमें इस जो भी हैदजाज में हम शामिल होंगे अपने पूरे टीम की तरफ से एड़ाई टीवी की तरफ से के हमारे लोगों को बिला जवास गर जाब ने भी किया और सिन के अंदर बहुत बड़ी तादाद मौमनीन की किराची एरपोर्ट से भी उठाई गई जिनको ताहाल गिरफतारी भी उनकी शोनी की गई है उनको आशूरा से पहले जो फिल फौर रहा किया जाए वरना आशूरा के जलूस जो है वो धरना देगा हमारे गाईदीन की की तरफ से सामने आजाएगा बहुत जादा जो है वो संगीन सुर्टियाल अख्यार कर गई है हम इसमें वहतिजाज में बराबर के शरीक हैं अपने मौमनीन की फैमिलीज के साथ जिनके जो है वो जवान जियारतों पे जा रहे थे या वापस आ रहे थे आने जाने में एरपोर्टों से घैब हुए हैं मुक्तलिफ लोगों को घरों से भी उठाया गिया है ताके उनके जो वालदें हैं उनके माबाब हैं उनकी आखें उनको देख के ठंडी हो सके इसी के साथ जो हम प्रोग्याम का इखताम करेंगे शरुए हम आपसे जादश चाहेंगे और इन्शाला जदने की रही तो हमारी आपकी मुलाकात कल होगी अपने बहसे ख्यार रखेगा अस्सालाम अलैकूम वर्हमतललाव वर्यक्तू